नवस्कार दोस्तों एक बाद फिर से स्वागत एको नए वीडियो में मैं हूँ आपका दोस्ति गिरिश दोस्तों मॉर्निंग का करीब साड़े पाँच वजे का टाइम हो रहा है और आप देख पा रहा हूँ काफी है दे रहा है और यहां पर फोग भी है थोड़ा सा मैं हेडलाइट कौन करके दिखाता हूं देखिए फोग की स्थिति क्या है काफी फोग है अभी गाड़ी रुकी लीख टेखिए और ऐसी कौन सी तीन चीजे हैं जो की आपको बिल्कुल नहीं करनी है यानि टीन वालाझ हूँ तीन टिफ्स देरे वाला उह हीटर का यूज करते मैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट ख़ले तो आपको मैं बता दों एटर सिस्टम गारी में यह फिर AC system गाड़ी में दो तरह का होता है, यानि जो climate control है, वो दो तरह का होता है, एक manual और एक automatic, यहाँ पर आप देख पा रहे हों, हमारी गाड़ी में automatic AC दिये गया है, जितना हम temperature set करेंगे, उतना ही temperature cabin में यह maintain करके चलेगा, जिस तरह से हम घर का AC यूज करते हैं, temperature set करके छो थोड़ा सा, ताम जाम ज्यादा मिलेगा, उसमें आपको manually ज्यादा चीज़े करनी होती है, इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, auto में डालोगे, वैसे ही AC चालू हो जाएगा, और आपको temperature set करना है, बस ठीक है, और एक बटन से off करना है, लेकिन manual AC में ऐसा नहीं होता आपको blower भी on करना होता, airflow direction भी change करना होता, हलाकि इसमें भी आपको airflow direction अपने हिसाब से change करना होता, लेकिन वो switch के मादम से करना होता, इस तरह के electric switch दिये गए है, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, तो मैं बता रहा था कि heater का use करते से, मैं आपको की चीज़ों का ध्यान यहां पर, ठीक है, और यहां अगर आप देखेंगे, तो गाड़ी के engine का temperature, यानि coolant का temperature होता होता है, इसमें digitally इस तरह से, तो दो पॉइंट सो हो रहे हैं, कोई की गाड़ी अभी चल के आई है, एक तो आर्पीम हाई होता है, और उसके बाद जो है, दीरे दीरे जब गाड यहां तक आजाएगा, यानि engine गर्म होने के बाद, सेंटर में आ जाता है, कुछ गाड़ी में इस तरह का, एनालोग गोज दिया होता है, temperature के लिए, और कुछ गाड़ी में दिया ही नहीं होता है, तो गाड़ी को एक दो किलिमीटर चलाने के बाद, आपको heater को on करना है, ऐस जल्दी से engine को गर्म करना है, क्योंकि हमारी गाड़ी का जो heater होता है, वो coolant से काम करता है, engine के अंदर circulate होने वाला coolant होता है, वो engine के कारण गर्म होता है, और उस गर्म coolant से ही heater system काम करता है, तो जब तो coolant गर्म नहीं होगा, तब तो heater system काम नहीं करेगा, आपने देख़ ह हवा इंजन को स्टार्ट करने के थोड़ी देर बाद सर्दी के सीजन में हम हीटर को ओन करते हैं तो फिर एकदम से गर्म हवा नहीं आती थंडी हवा आती हो आप लोग सोचते हैं कि यह इसा क्यों हो रहा है तो उसके पीछे का रीजन यह है जब तक आपकी गाड़ी का इंज गर्म होने के बाद ही हीटर को स्टार्ट करना है अधरवाइज गाड़ी का ECM जल्दी से इंजन गर्म करने के लिए एक्स्टा फ्यूल की सप्लाई करता रहेगा इससे क्या होगा कि आपका एक्स्टा फ्यूल थोड़ी देर के लिए बर्न होगा और जैसे इंजन का टेम्फ्रेचर जो है सेंटर में आ गया या एक दो पॉइंट बढ़ गया है तो फिर जो है आप हीटर चला सकते हैं पहली दूसरी चीज सबसे ज्यादा जो है लोगों को परिशान करती बिगनरों को वह यह कि हमको हीटर का यूज करते समय एसी को ओन करना है या नहीं यानि एसी बटन को दबाना है या नहीं जैसी कि मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ मैंने टेम्फ्रेचर को 31% किया हूँ और यहाँ पर आगर आप देखेंगे तो एसी का स्विच भी ओन है तो इसको आपको ओन रखना है या ओफ रखना है तो सब्सक्राइब करें। नहीं होगा क्यों कि आप AC भी चला रहे हो साथ में और साथ में आप heater भी यूज कर रहे है तो heater भी properly काम नहीं करेगा तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि AC बटन को कभी भी आपको नहीं दबाना है ठीक है? तीसरी गलती क्या करते हैं तीसरी गलती लोग ये करते हैं कि हीटर हमने चला दिया माल लीजिए AC बटन भी हमने नहीं चलाया हीटर का हम यूज कर रहा है टेमपरिचर हमने हाई कर दिया चलिए इस तरह से अब फ्रेस एर वाला जो स्लाइडिंग वाला स्वीच होता है मैनूल गाड हमाने गाड़ी के अंदर की हवा ये ले रहा है भी लेकिन अगर इसको दबा के ओप कर देता हूँ या फ्रियस एयर की तरब कर देता हूँ तो बाहर की हवा थन्डी और अंदर का जो टेंपरेचर है और थोड़ा सा थनड़ा होने लग जाये तो हीटर चलाने के दोरान भी हीटर अपनी पूरी एफिसियंसी के साथ में काम नहीं करेगा, तो अमेशा आपको इसको भी बंद रखना है, अगर स्लाइडिंग वाला सुइच है तो बंद रखना है, बाहर की हवाँ नहीं लेनी, अगर इस तरह का switch है तो इसको अमेसा केविन के अंदर की हवापे ही रखना है तो ये तीन गलती हैं जो की heater चलाते समय आपको नहीं करना है और इस तरह से अगर आप heater को यूज करेंगे तो heater बहुत अच्छे से काम करेगा और कोई भी problem आपको नहीं आने वाली है तो ये information थी आपको ये जानकरी कैसी लगी अगर आपको ये जानकरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरू कीजिएगा share जरू कीजिएगा और चैनल को subscribe जरू कीजिएगा Thank you